दोस्तों, चाइना में एक नया स्कैंडल सामने आ रहा है। चाइना की जो बिलियनियर लोग हैं वो दिन ब दिन गायब होते जा रहे हैं। अभी दो दिन पहले की बात है, चाइना की एक बड़ी कंपनी चाइना रिनाइंसेंस, जो कि चाइना की एक बहुत बड़ी फाइनेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड करने वाली कंपनी है, उसके सीईओ मिस्टर बाओ फैन अपने आप कहाँ चले गए इसका कोई पता नहीं है। उनके कंपनी ने ऑफिशियली ये डिक्लेयर किया कि मिस्टर बाओ कहाँ है ये किसी को पता नहीं है। और जब से ये डिक्लेरेशन सामने आया है तब से उस कंपनी के शेयर 50% तक गिर चुके हैं। अब दोस्तों, बिलियनियर अचानक से गायब हो जाना ये चाइना में कई बार देखा गया है। 2017 में एक Chinese Canadian businessman Zia Jinhua अचानक से गायब हो जाते हैं और फिर वापस आने के बाद उन्हें 13 साल की जेल और उनके कंपनी पर लगभग 8 बिलियन डॉलर का फाइन लगाया जाता है। उन पर टैक्स इवेजन और करप्शन के चार्जेस लगाए जाते हैं। उसके बाद 2018 में एक बड़ी मूवी स्टार फैन बिंगबिंग, जो फोर्ब्स चाइना सेलिब्रिटी के टॉप 10 लिस्ट में थी, वो भी 3 महीने के लिए गायब हो जाती है। और वो जब वापस आती है तो उस पर 127 मिलियन डॉलर का फाइन और कई सारी पेनल्टीज लगाई जाती है। अब दोस्तों, ये लिस्ट यही खत्म नहीं होती। मेंग होंगुई, जो इंटरपोल के टॉप पुलिस ऑफिसर थे, वो भी कई दिनों तक गायब थे। उसके बाद नवंबर 2020 में चाइना के एक रिचेस्ट मैन और अलीबाबा, जो कि चाइना की एक ई कॉमर्स कंपनी है, उसके फाउंडर जैक मा लगभग 3 महीनों तक मिसिंग थे। उस 3 महीनों में उनकी कंपनी की वैल्यूएशन लगभग 76 बिलियन डॉलर नीचे आ गई थी। और ऐसे कई चाइना की Billionaires केसेस है जहां पे हमें सडन डिसअपीयरेंस दिख रहा है। अब दोस्तों, सभी केसेस को अगर हम एनालाइज करें तो हमारे सामने एक कॉमन पॉइंट आता है। इन सब ने कभी ना कभी किसी तरीके से डिसअपियर होने से पहले Chinese government को उनकी पॉलिसीज के लिए ब्लेम किया था और उसके ठीक बाद इन्हें डिटेन किया गया। दोस्तों, आप इमेजिन नहीं करोगे, जो भी चाइना के गवर्नमेंट के खिलाफ बोलता है उसको डिटेन करने के लिए चाइना ने बाकायदा एक कमेटी बनाई है। उस कमेटी का काम यही है कि जो भी Chinese government के खिलाफ यानी इनडायरेक्टली प्रेसिडेंट के खिलाफ बोलेगा उसे डिटेन किया जाएगा। अगर 2012 से हम डेटा को देखें तो उस सिक्योरिटी कमेटी ने लगभग 1.2 मिलियन लोग, जिसमें गवर्नमेंट ऑफिशियल्स भी शामिल हैं, उन्हें डिटेन किया है। दोस्तों, उस कमेटी को central commission for discipline inspection committee कहा जाता है। यानी Chinese government का यह मैसेज क्लियर है कि अगर आप गवर्नमेंट को सपोर्ट नहीं कर सकते तो चाइना में बिजनेस भी नहीं कर सकते। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम यही रुकते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। जय हिंद।